Hello friends, welcome in next9news. मैं हूं आपकी होस्ट चित्रा, लेकर हाजिर हूं हमारा आज का खास प्रोग्राम, जिसमें आज हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसी तस्वीर के बारे में जो ना जाने कितने सालों से अपने आप में एक रहस्य बनी हुई है। और ये तस्वीर कोई और नहीं बल्कि ये तस्वीर है mona lisa की। जी हाँ दोस्तों, हमेशा ही mona lisa का नाम सुनते ही हर किसी के मन में तरह तरह के सवाल अक्सर ही पैदा होते रहते हैं कि आखिर कौन है mona lisa और किसने ये तस्वीर बनाई है। दोस्तों, इस तस्वीर से सबसे बड़ा जुड़ा रहस्य हम आपको बता दें, कहा जाता है कि इस तस्वीर को हर अलग एंगल से जब देखा जाता है तो हर तरह से अलग अलग तरह से ये तस्वीर मुस्कुराती नजर आती है। जी हाँ दोस्तों, यानी mona lisa की तस्वीर को अलग अलग एंगल से देखने पर पता चलता है कि ये अलग अलग तरह से मुस्कुराती रहती है, लेकिन आज तक भी कोई भी इस तस्वीर का रहस्य नहीं समझ पाया। बता दें दोस्तों कि leonardo da vinci, जिन्होंने इस तस्वीर का निर्माण किया, उनको सबसे बड़ा कलाकार और खोजकार कहा जाता है। आज तक उनको याद किया जाता है। बता दें दोस्तों कि leonardo ने इस तस्वीर को बनाया था। इतना ही नहीं, उनके जन्म से लेकर उनके निधन तक आज तक वो खुद भी एक रहस्य बने हुए हैं। mona lisa की तस्वीर को उन्होंने कई सालों में जाकर तैयार किया। जी हाँ दोस्तों, बता दें वो mona lisa की तस्वीर जो आज तक अपने आप में कई रहस्य समेटे हुए हैं। आज तक भी कोई इस बात का पता नहीं लगा पाया कि leonardo ने आखिर किस औरत की तस्वीर को उकेरा है अपनी उस तस्वीर में। बता दें दोस्तों कि ये तस्वीर किसी कागज या पत्थर पर नहीं बनी, बल्कि एक लकड़ी के टुकड़े पर इस तस्वीर को बनाया गया है और आज उस लकड़ी के टुकड़े को स्केटबोर्ड बनाने के लिए तैयार किया जाता है। इसी के साथ बता दें कि सालों पहले ये तस्वीर एक म्यूजियम में पाई गई। सबसे हैरान करने वाली बात दोस्तों ये रही कि आखिर किसी को भी इस बात का पता नहीं चला कि आखिरकार इस म्यूजियम में ये तस्वीर कैसे आई, जिसे हमेशा leonardo अपने साथ ही रखा करते थे। किसी को भी इस बात का कोई पता ही नहीं चल पाया कि ये तस्वीर उस म्यूजियम में क्या कर रही थी। इतना ही नहीं, कुछ समय बाद वो तस्वीर उस म्यूजियम से चोरी भी हो गई, जिसके लगभग 10 साल बाद इस तस्वीर को फिर से ढूंढ निकाला गया। यानी एक बार फिर से अपने आप में कई रहस्य समेटे हुए ये तस्वीर वापस नजर आई।
इतना ही नहीं, आज इस तस्वीर को सुरक्षित रखने के लिए किसी म्यूजियम ने उस तस्वीर के लिए 500 करोड़ का एक म्यूजियम तैयार करवाया है। उस म्यूजियम का तापमान इस तरह से रखा गया है कि तस्वीर को किसी भी तरह का कोई नुकसान ना हो। अगर बात की जाए तस्वीर की कीमत के बारे में, जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, रिपोर्ट्स की माने तो इस तस्वीर की हालिया कीमत है 5300 करोड़ के लगभग, यानी सबसे ज़्यादा महंगी तस्वीर है mona lisa की तस्वीर, जो अपने आप में ना जाने कितने रहस्य समेटे हुए हैं। आज के इस खास प्रोग्राम में हम आपको mona lisa और इस तस्वीर से जुड़ी कुछ ऐसी ही ज़रूरी बातों के बारे में और कुछ राज के बारे में बताएंगे, जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं इस खास प्रोग्राम की।
दोस्तों, हर इंसान में ऐसी कोई ना कोई एक कला ज़रूर होती है जो उसको हर किसी दूसरे इंसान से अलग बनाती है। लेकिन फ़र्क सिर्फ यहाँ होता है कि कोई इंसान अपनी इस कला को बाहर निकालता है तो कोई इसे अपने अंदर ही छुपा कर रखता है। लेकिन आज हम आपके सामने लेकर हाजिर हैं एक ऐसी खास रिपोर्ट जिसे सुन आप एक बार हैरान तो ज़रूर होंगे, सोचने को भी ज़रूर मजबूर होंगे। दरअसल आज हम बात करने वाले हैं mona lisa की तस्वीर के बारे में। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर इस तस्वीर में ऐसी क्या खास बात है जो हम आपको इससे रूबरू करा रहे हैं। हर तस्वीर की तरह ही ये तस्वीर भी काफ़ी सिंपल और नॉर्मल सी है। लेकिन दोस्तों बता दें कि जो तस्वीर आप सभी को काफ़ी साधारण सी दिखाई देती है, यानी mona lisa की तस्वीर, वो अपने आप में काफ़ी रहस्य समेटे हुए है। जी हाँ दोस्तों, अब आप इस बारे में सोचने को मजबूर हो रहे होंगे कि इस तस्वीर में आखिरकार क्या रहस्य छुपा हुआ है। तो चलिए बताते हैं आपको इस तस्वीर से जुड़ी कुछ तमाम कहानियों के बारे में, कुछ सच्ची बातों के बारे में। बता दें कि leonardo da vinci, जो एक मशहूर कलाकार, एक खोज करता रहे हैं इटली की राजशाही के दौरान leonardo da vinci ने एक ऐसी तस्वीर बनाई जो आज सैकड़ों सालों बाद भी एक रहस्य में सिमटी हुई है। बता दें दोस्तों कि vinci को आज तक याद किया जाता है। उनके जन्म से लेकर उनके निधन तक वो खुद भी एक रहस्य बने हैं अपनी तस्वीर mona lisa तस्वीर की तरह ही। दोस्तों बता दें कि mona lisa की तस्वीर हर किसी को सोचने पे मजबूर कर देती है।
इस तस्वीर, इस पोर्ट्रेट के बारे में ऐसा कहा जाता है कि इसको जितने अलग एंगल से देखा जाता है उतने ही अपनी ये स्माइल बदलती रहती है। जी हाँ, इस बात का मतलब आपको समझा दें कि अगर आप इस तस्वीर को दाईं तरफ से देखेंगे तो आपकी इसकी स्माइल अलग नज़र आएगी, और अगर आप इस तस्वीर को बाईं तरफ से देखेंगे तो आपको फ़र्क नज़र आएगा मोनालिसा की स्माइल में, यानी आपको बदली हुई नज़र आएगी मोनालिसा की स्माइल। आप सोच में पड़ गए होंगे कि आखिर एक तस्वीर अपनी हंसी को, अपनी स्माइल को कैसे बदल सकती है। लेकिन दोस्तों, राज की बात यही है जो इस तस्वीर में दफन है। दोस्तों, लगभग 500 साल से इस पेंटिंग में दफन एलियन को आज तक कोई नहीं पहचान पाया कि आखिर कौन है मोनालिसा, कौन है ये मोनालिसा जो इस तस्वीर में है और अपने आप में रहस्य समेटे हुए है। सबसे पहले बता दें कि इस तस्वीर को किसी कागज़ या कपड़े पर नहीं बनाया गया, बल्कि बनाया गया है एक लकड़ी के टुकड़े पर, और आज इस लकड़ी के टुकड़े को स्केटबोर्ड के लिए यूज़ किया जाता है। leonardo da vinci ने इस तस्वीर को साल 1503 में बनाना शुरू किया था और 1519 तक वो इस तस्वीर को बनाते ही रहे। यानी हैरान करने वाली बात है कि 16 साल तक ये तस्वीर निर्माण में रही और leonardo इस तस्वीर को 16 साल तक बनाते रहे, लेकिन फिर भी ये तस्वीर पूरी नहीं हो पाई। जी हाँ दोस्तों, अब आप हैरान हो रहे होंगे कि आखिर इस तस्वीर में ऐसा क्या है जो 16 साल तक ये बनती रही और 16 साल बाद भी ये कभी पूरी नहीं हो पाई। तो दोस्तों बता दें कि 16 साल तक जब ये तस्वीर बनती रही उसके बाद भी पूरी नहीं हो पाई, क्योंकि तब leonardo da vinci इस दुनिया को छोड़कर जा चुके थे, जिसकी वजह से इसका निर्माण कार्य अधूरा रह गया। एक और ख़ास बात आपको बता दें कि इस तस्वीर का नाम मोनालिसा नहीं है, बल्कि इसका नाम है mona lisa, जिसका मतलब आपको समझा दें माई लेडी। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि जब vinci ने इस तस्वीर का निर्माण करना शुरू किया था तब वो 51 साल के थे और वो जहाँ भी जाते थे अपनी इस तस्वीर को हमेशा साथ में रखते थे। कहा जाता है कि leonardo को अपनी ये तस्वीर अपनी हर पेंटिंग में सबसे ज़्यादा पसंद थी, जिसकी वजह से वो हमेशा इसे अपने पास रखना पसंद करते थे। लेकिन पेरिस के म्यूजियम में एक बार ये तस्वीर काफ़ी रहस्यमय ढंग से देखी गई। किसी को भी इस बात का मतलब ही समझ नहीं आया कि आखिरकार पेरिस के उस म्यूजियम में मोनालिसा की ये तस्वीर कहाँ से आई, कैसे आई और कब आई। एक और हैरान करने वाली बात आपको बता दें 21 अगस्त साल 1921 को mona lisa की ये तस्वीर म्यूजियम से चोरी हो गई थी, जिससे हर कहीं तहलका मच गया था कि आखिरकार इतनी पुरानी विरासत कौन चोरी कर सकता है। एक और रहस्यमय घटना आपको बता दें कि 10 साल बाद mona lisa की इस तस्वीर को फिर से ढूंढ लिया गया। तो वहीं दूसरी तरफ बता दें कि इस तस्वीर के लिए 50 करोड़ खर्च करके एक म्यूजियम तैयार कराया गया है ताकि mona lisa की इस रहस्यमयी तस्वीर को कोई नुकसान ना हो। बात की जाए अगर इसकी कीमत के बारे में तो सालों पहले mona lisa की इस तस्वीर की कीमत थी 100 मिलियन डॉलर और आज मानी रिपोर्ट्स की तो इस तस्वीर की कीमत है लगभग 5300 करोड़, जो अपने आप में काफ़ी बड़ी कीमत है और किसी भी दूसरी painting से सबसे ज़्यादा कीमत है इस mona lisa तस्वीर की। दोस्तों, इस तस्वीर में यह औरत कौन है किसी को नहीं पता। leonardo ने अपनी इस तस्वीर में किस औरत का चेहरा छापा है, किस औरत को बनाया है, किसी को भी इस बात की खबर नहीं है कि आखिरकार उन्होंने क्या सोचकर, क्या इमेजिन कर कर mona lisa को इस तस्वीर पर उतारा। अपने आप में काफ़ी रहस्य समेटे हुए है यह तस्वीर, जिसको जितने अलग एंगल से देखा जाए उतनी बार ही अपनी स्माइल बदलती रहती है। और आज तक भी mona lisa की तस्वीर से जुड़े इन राजों को कोई भी नहीं सुलझा पाया और आज भी एक राज ही है mona lisa और mona lisa की ये तस्वीर। next9news room से चित्रा की रिपोर्ट।
दोस्तों, देखा आप सभी ने हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में leonardo की उस तस्वीर के बारे में, उस mona lisa तस्वीर के बारे में जो अपने आप में कई रहस्य समेटे हुए हैं। सबसे पहले तो दोस्तों बता दें कि ये mona lisa नहीं बल्कि mona Lisa है। एक स्पेलिंग मिस्टेक की वजह से इस तस्वीर को अब हर कोई mona lisa तस्वीर के ही नाम से जानता है, लेकिन इसका मीनिंग बता दें आप सभी को कि इसका असली मतलब होता है माई लेडी। इसी के साथ बता दें कि leonardo ने ये तस्वीर साल 1503 में बनानी शुरू की थी और 1519 तक वो इस तस्वीर को बनाते ही रहे, यानी 16 साल तक ये तस्वीर बनती रही। लेकिन एक दुखद बात और आपको बता दें कि ये तस्वीर पूरी होने से पहले ही leonardo इस दुनिया को अलविदा कह गए, यानी वो जिस महिला की तस्वीर को उकेरना चाहते थे वो पूरी ही नहीं हो पाई, जो आज भी लोगों के बीच रहस्य बनी हुई है। ऐसा भी कहा जाता है कि उस समय के हर इंसान को देखा जाए और इस तस्वीर को देखा जाए तो उस समय पर कोई भी महिला ऐसी नहीं थी जैसी leonardo ने अपनी तस्वीर में इस महिला की आकृति को उकेरा। यानी एक बार फिर से रहस्य के घेरे में आ चुकी है mona lisa की तस्वीर। वेल दोस्तों, हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में देखा आप सभी ने mona lisa की तस्वीर से जुड़े गहरे रहस्यों के बारे में, जो हमेशा से ही एक रहस्य समेटे हुए है। ऐसा भी कहा जाता है कि अलग-अलग एंगल से देखने पर यह तस्वीर अलग-अलग तरीके से हंसती हुई नजर आती है और आज तक भी कोई भी इस बात का पुख्ता सबूत नहीं दे पाया कि आखिर ऐसा क्यों होता है। इसी के साथ अब मुझे दीजिए इजाजत, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए stay tuned, bye bye.
Subscribe and press the bell icon for latest update.